नमस्कार दोस्तों, आज हम जिस प्लांट के बारे में पढ़ेंगे उसका नाम है सर्पगंधा। सर्पगंधा एक ऐसी प्लांट है जिसका आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है और अलग-अलग डिजीज़ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये जो मेडिसिन है ये मेनली तीन पर्पस में पर्पस के लिए सबसे ज़्यादा यूज़फुल है और सबसे ज़्यादा लोगों में और डॉक्टरों के बीच में ये प्रचलित या यूँ कहें फेमस है। पहला इस चीज़ का कि हाई ब्लड प्रेशर का एक अचूक मेडिसिन है। इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से जो हाई बीपी होती है वो नॉर्मल रेंज में आ जाती है और कोई इसके अलावा कोई कॉम्प्लिकेशंस भी नहीं आते। कुछ मेडिसिन ऐसी होती है जो बीपी को कंट्रोल करके नॉर्मल में कर तो देती है, लेकिन उसके कॉम्प्लिकेशंस भी साथ में आते हैं, बट इसके कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं आते। दूसरा इसका जो मेन यूज़ है वो ये है पागलपन। अगर किसी को उन्माद हो रहा है, उन्माद का मतलब कि पागलपन, अगर कोई पगला रहा है या किसी को पागलपन की दौरे पड़ते हैं, मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, उसमें इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए जिन लोगों को इनके बारे में मालूम नहीं होता है तो गांव देहात में इसको बोला जाता है पागलपन की जड़ी बूटी। यानी इस दवाई को, इस प्लांट को पागलपन पागलपन की जड़ी बूटी या पागलपन की जड़ी के नाम से जाना जाता है। यानी पागलपन में इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। पहली प्रायोरिटी इसी मेडिसिन की दी जाती है, सबसे पहले इसी को दिया जाता है। इसीलिए ये पागलपन की जड़ी बूटी के नाम से या जड़ी के नाम से प्रचलित है लोगों के बीच में। दूसरा, अगर किसी को मिर्गी के दौरे पड़ते हो तो मिर्गी के दौरे को, चाहे पागलपन के दौरे को मारने लग जाए, भागने लग जाए, इन सभी केसेस में ये तुरंत ही राहत देता है और उस मरीज़ को काफ़ी हद तक लाभ पहुंचाता है और वो तुरंत ही शांत हो जाता है। अगर किसी को नींद नहीं आती हो, बेचैनी रहता हो, रात में सोता हो, करवटें बदलता रहता हो, फिर भी उसको नींद नहीं आता हो, उस केस में भी इस मेडिसिन का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और उससे इससे उस मेडिसिन इस मेडिसिन से उसको इस नींद ना आने वाली जो परेशानी है उससे काफ़ी ज़्यादा राहत मिलता है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो इसके बीपी, अपस्मार यानी मिर्गी और पागलपन या नींद ना आने के लिए ये मेडिसिन <clears throat> इन सब तीनों तीन से चार कॉज में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, आजकल हो रहा है। आज हम <clears throat> इस मेडिसिन के इसके अलावा और जो भी अलग चीज़ों में इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं उन सभी फैक्टर के बारे में समझेंगे। ये मेडिसिन कैसे इस यूज़ होता है, कैसे काम करता है, इन सब चीज़ों के बारे में भी हम वन बाय वन करके समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जैसे कि आ, हम सभी वीडियो में ऐसे शुरुआत करते हुए आए हैं कि सबसे पहले उस मेडिसिन के नाम वगैरह के बारे में समझ लें।
इस मेडिसिन का नाम है सर्पगंधा। <clears throat> इसको इंग्लिश में rauwolfia serpentina के नाम से जानते हैं। Rauwolfia serpentina अगर आप सर्च करेंगे तो इसके बारे में आपको सब कुछ डिटेल में पता चल जाएगा। हिंदी में इसको सर्पगंधा बोलते हैं। सर्पगंधा कहने का मतलब क्या होता है? सर्प का मतलब कि सांप, गंधा का मतलब गंध, यानी कि जिसके गंध से सांप दूर भागता हो उसको सर्पगंधा बोलते हैं। यानी इस प्लांट के पार्ट्स को अगर आप अपने घर के चारों तरफ लगाते हैं या इस प्लांट को अपने घर के चारों तरफ लगाते हैं तो सांप वहाँ भटकेगा नहीं, सांप वहाँ से दूर भागेगा। इसीलिए इस प्लांट का इस्तेमाल सांप के काटने पे उसके जहर को नष्ट करने के लिए भी किया जाता है। और इसका गांव देहात में बहुत ज़्यादा इसका प्रचलन होता है। जो भी आ, कुछ लोग जो सांप की इलाज करना जानते हैं, कुछ जड़ी बूटी के नाम से बोलते हैं, वो इसी प्लांट का इस्तेमाल करते हैं। यानी ये एक ऐसी प्लांट है जिससे सांप भागता है, या यूँ कहें कि सांप का जो विष होता है वो दूर हो जाता है, वो ख़त्म हो जाता है, सांप का जो जहरीला प्रभाव होता है वो नष्ट हो जाता है। उसी बेसिस पे इसका नाम है सर्पगंधा, इसके नाम से पता चलता है। दूसरा इसका पर्याय है चंद्रमार। चंद्रमार कहने का मतलब, चंद्र का मतलब हमारा मन, मार का मतलब है मारना, यानी कि हमारा मन जब चंचलता से भर जाता है तो हमें नींद नहीं आती, एंग्जाइटी बेचैनी सी बनी रहती है, तो ये इसका इस्तेमाल करने से हमें नींद तुरंत आता है, तो इसीलिए चंद्रमार इसे बोला गया है। अगर हम इसके गुण की बात करें तो इसके अंदर जो गुण पाया जाता है वो है रुक्ष। रुक्ष मतलब ये रुक्षता लाता है, रूखापन लाता है हमारे शरीर के अंदर। इसका रस की बात करें तो ये तिक्त होता है। तिक्त का मतलब होता है कड़वा स्वभाव वाला, कड़वा टेस्ट वाला। वीर्य इसका उष्ण होता है। ठंडा गर्म में अगर हम इसकी बात करें तो ये गर्म नेचर का होता है। और विपाक की बात करें, जो पेट में जाने के बाद, टूटने के बाद किस नेचर का रहता है, तो ये कटु नेचर का हो जाता है। इसकी प्रभाव की बात करें कि ये काम कैसे करता है, तो ये निद्रा जनन है। निद्रा जनन कहने का मतलब है कि नींद को लाने वाला मेडिसिन। इसीलिए मिर्गी के दौरा पड़ा पड़ पड़ रहा हो किसी मरीज को, या फिर पागलपन का दौरा पड़ रहा हो, सब में बेचैनी आती है, उसका शरीर कांपने लग जाता है, पूरी बॉडी में एक अलग ही मूवमेंट होती है। तो इसी बेसिस पे इन सभी केसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि ये प्रभाव से निद्रा जनन है। तो कोई भी जिसमें ओवर एक्टिविटी हो, जिसमें पूरी बॉडी काफ़ी अलर्ट पे रहता हो, पूरी बॉडी काफ़ी ज़्यादा हाइपर एक्टिव हो, तो उस हाइपर एक्टिविटी को रिड्यूस करने का काम करता है। चाहे एंग्जाइटी हो, चाहे मानसिक हाइपर एक्टिविटी हो, चाहे फिजिकल हो, यानी कि वो उसकी हाइपर एक्टिविटी को डाउन करता है। जब हमारे मानसिक हाइपर एक्टिविटी बढ़ जाती है तो एंग्जाइटी बेचैनी होती है, उसे नींद नहीं आती। इसलिए हम उस केसेस में एंग्जाइटी में, बेचैनी में, इन सब चीज़ों में हम इसका इस्तेमाल करते हैं।
और जब अपस्मार दैट मीन्स मिर्गी या फिर मेंटल कोई डिजीज़ आ जाती है तो उसमें भी मेंटली रूप से भी और फिजिकली रूप से बॉडी या पर्सन वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, हाइपर एक्टिव हो जाता है, तो उसके एक्टिविटी को रिड्यूस करता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल इसमें किया जाता है। इसका हम यूज़ देखें तो जितने भी कफ और वात से होने वाली बीमारियां होती हो, जिसमें कफ का और वात का दोनों का इन्वॉल्वमेंट होता हो, उन सभी बीमारियों को ये ठीक करता है। दूसरा, उन्माद या अपस्मार या अनिद्रा, इसकी जैसे बात बताया गया है, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि उन्माद का मतलब पागलपन, अपस्मार का मतलब मिर्गी और अनिद्रा का मतलब नींद नहीं आना। इन तीनों तीनों केसेस में बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है और इन तीनों को ठीक करता है। कृमि रोग में या आमज विबंध शूल में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी पेट में अगर कीड़े हो पड़ गए हो या फिर पेट में जो खाना आपने खाए और वो खाना आधा रूप से पचा आधे रूप से नहीं पचा, यानी कि अधपचा खाना है, तो उससे पेट में कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्याएं बनने लग जाती है। जब खाना अधपचा रूप में रहता है तो उससे पेट में दर्द होता है। तो इस तरह का जो खाना अनपचा था, आधा या अधपचा था, उससे जो पेट में विबंध हुआ है, दैट मीन्स एक तरह का कॉन्स्टिपेशन है, उससे दर्द जो पैदा हो उसमें ये चीज़ दिया जाता है। हाई ब्लड प्रेशर में इसका मेडिसिन, इस मेडिसिन का यूज आजकल बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। लगभग हर डॉक्टर ये इसको हाई ब्लड प्रेशर में यूज़ करते हैं, क्योंकि बीपी की जितनी भी दवाई दवाइयाँ हैं एलोपैथी की, वो लगभग सारी की सारी किडनी को नुकसान करती है, लीवर को नुकसान करती है और भी हमारे वाइटल ऑर्गन है उसको नुकसान करती है, इवन हार्ट को भी नुकसान करती है। तो ये एक ऐसी मेडिसिन है जो ये ऐसा कुछ नहीं करती, तो इसीलिए इसका इस्तेमाल अल्टरनेट मेडिसिन के रूप में काफ़ी ज़्यादा इसका हो रहा है। ये काफ़ी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं हाई बीपी के केसेस में। दूसरा है ये काम अवसादक है। काम अवसादक कहने का मतलब है कि सेक्सुअल एक्टिविटी करने की इच्छा को कम करने वाला, यानी कि अगर किसी को एक ऐसी बीमारी हो जिसको लत लग गया हो, जिसको बिना सेक्सुअल एक्टिविटीज़ किए रहा नहीं जाता हो, ऐसी उसकी अगर कोई बीमारी हो गई हो तो इसका इस्तेमाल करते हैं और उससे उसका मन शांत रहता है और वो ठीक हो जाता है। नेक्स्ट, तीव्र ज्वर में <clears throat> यानी कि हाई ग्रेड का फीवर अगर किसी को हो गया हो, काफ़ी तेज़ बुखार रहता हो, तो उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर सर्प विष में, सर्प विष कहने का मतलब है सांप से कटे हुए जहर में या सांप से के जो जहर है उससे कोई विषाक्त हो जाए, उससे कोई विषैला बन जाए या उससे किसी को विष हो लग जाए, पॉइजनिंग का केसेस में इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप अपने घर के चारों तरफ इस प्लांट को लगाते हैं, चारों घर के अपने चारों तरफ उसकी बाउंड्री में, तो सांप आपके घर के तरफ नहीं आएगा। दैट मीन्स आपका घर सांप से बचा रहेगा, सांप से प्रोटेक्टेड रहेगा। आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
अगर हम इसके प्रयोग किए जाने वाले पार्ट के बारे में देखें तो इसका रूट वाला पार्ट इस्तेमाल किया जाता है। मूल का मतलब होता है रूट, यानी कि इसका जो रूट पार्ट होता है उसका इस्तेमाल करते हैं, इसकी जड़ का इस्तेमाल करते हैं। मात्रा देखें तो अलग-अलग पर्पज़ के लिए अलग-अलग इसकी मात्रा बताई गई है। बीपी के केसेस में एक से दो ग्राम आप एक बार में दे सकते हैं, यानी कि सिंगल डोज। जो मात्रा जो मैंने जितनी अभी तक बताया लगभग सब सिंगल डोज का होता है, यानी एक बार में एक से दो ग्राम के बीच में एक एडल्ट पर्सन का है आप दे सकते हैं बीपी के केस में। अनिद्रा के केस में जिसको नींद नहीं आता हो उसको तीन से छः ग्राम आप दे सकते हैं। और उन्माद या पागलपन, मिर्गी, इस तरह का कोई मानसिक मानसिक बीमारी से जुड़ा हो तो उन दोनों में तीन से छः ग्राम आप डोज रखेंगे, ठीक है। इसकी फार्मूलेशन की बात करें कि मार्केट में इसके कौन-कौन से मेडिसिन्स अवेलेबल हैं, आप सर्च करें, गूगल करें, मिल जाएगा आपको। तो सर्पगंधा आदि चूर्ण यानी पाउडर इसका मिल जाता है, सर्पगंधा आदि वटी यानी कि इसका टैबलेट मिल जाता है, और सर्पगंधा योग के नाम से भी इसका फॉर्मुलेशंस है, मेडिसिन मार्केट में अवेलेबल है। आप तीनों में से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन को लेके, किसी और वीडियो, किसी और टॉपिक को लेके मैं आपसे मिलूंगा। तब तक शुक्रिया।